हेलो फ्रेंड्स मेरे यूप्टु चैनल इंप्रूफ्यूर नॉलेज में आप से भी कशकागत है फ्रेंड्स आज में आलू मतर की रेश्पी लेकर आए हूं ठंडी का शीजन है ताजे-ताजे मतर आने शुरू हो गये हैं और नई वाले आलू ही आने लगी है तो इस आलू मत आप लाइक कीजिए शर्ट कीजिए शेयर कीजिए और कमिल करना मत भूलिए तो चलिए हम इसे बनाना शुरू करते हैं हैं जब घयस पर हमने कड़ाही में दो बड़े चमच तेल ले लिया है अब हम गयस को आउन कर लेंगे और तेल को हम अच्छे से गरम करेंगे आलू मत पर बनाने के लिए हमने कराही में दो बड़े चमच तेल को गरम कर दिया हैं तेल में हम ढालेंगे एक चमच भड़ के जीरा आलू मतर में जीरा का श्वाज बखोत ही बढ़ियां आता हैं जीरा को हम हदका चांशा ब्राओं हुमें बेंगे जादा हमें जलाना नहीं है या प्याज को बारीक बारीक काट लिया है क्लेवी इसे दाल देंगे और चलाते हुए हम चॉक्त होने तब भूनेंगे 5-6 मिन लगता है प्याज चॉक्त होने में पोई ही सब्दी आप बनाईए प्याज को भूनते हुए तीन से साल मिन लगता है आप देख सकते हैं अपना प्याज का कलर कितना बढ़िया आ चुका है अब हम इस प्याज पर दालेंगे एक चमच अद्रक लसु जी से हमने कूट लिया है आलू मटर में ज्यादा अद्रक लसु नहीं डालते हैं क्योंकि जाओमा जो है उच्च जाता है तो हम इसे भी एक मिनट तक भूम लेंगे जान रहे फ्लेम हम मेलियम ही रखेंगे अद्रक लसु नहीं चुका है अब हम इसमें डालेंगे दो बड़े बड़े टमाटर जीसे हमने ग्रेटर से ग्रेट कर लिया है अब यहां पे प्यूरी भ का सकती शने देटर में प्यूंत है रहने है कर दोंके यहां पे हम चार जने के लिए आलू मतर की सब्धी तयार कर रहे हैं इसमें हम डालेंगे दो चमस लाल मीड पॉडर तो मीर चाप अपने तीखा के अनुशार अर्जेश कर लिए पर दो चमस सही होता है हम टमाटर के साथ मशाले कोथी भूनेंगे इसे भूनने में हमें 3-4 मिनित लग सकता है फिर मैं आपक अब देख सकते हैं कमाटर के साथ हमने मशाले को भून लिया है अब हम यहां पे नमक एड़ करेंगे तो हम स्वार के अनुशार यहां पे नमक डाल लेंगे हम डालेंगे यहां पे आधा चमच अम्चुर पॉडर्ण साथने हम डालेंगे आधा चमच हीम हमने यहां पे उस खड़ी मीर्चे रखी है आलू मतर में खड़ी मीर्च का स्वाथ बहुत बढ़ियां आता है तो आपको ज्यादा स्पाइसी पसंद हो तो डालिए नहीं तो फिर भी कर सकते हैं अब सारे इंगिन्स को हम दो सेकेंड के लिए भून लेंगे अब अम्सुल पॉडर नमस के साथ 2-4 मिन तक भूनने की कोशिश करेंगे यानि कि जब तक अपनी मसाला अल्षे से भून जाए हम उसे भूने ही अब हमें चलाना बंद में करना है नहीं तो तले में लग सकता है मचाला अर्षे से भून चुका है यानि कि कडाही तेल सोवने लगा है आप देख सकते हैं अपना ये मचाला शुखा शुखा तयार हो गया है अब हम इस इस्टेज पर डालेंगे मटर तो मटर हमने यहां पर फ्रेश दिया है फ्रेश मटर के सब्दी बहुत बढ़िया रग यही क्यों शुखा रही है इस इसे हमें एक मिनट तक अच्छे के भून लेना है अब बढ़्याज अलड़ आ रही है मटर की चबजी के अब हमने मशाले के साथ मटर को एक मिनट तक भून लिया है तो हमें बटाना को थोड़ा शौक्ट करना है तो यहां पर हम फोड़ा शापानी डालेंगे और ऐसे मटर को मीक्स कर देंगे अब देख सकते हैं अपनी मटर की कलर ग्रेवी की कलर कितनी बढ़ियां आ रही है अब हमें मटर को कभर करके 2-3 मिनट तक पकाना है मेडियम फ्लेम पे पकाएंगे तभी अच्छे से सॉफ्ट होगा अपना मटर अब चलिए हम कभर हटाके अपनी सब्की चेक करते हैं अब देख सकते हैं अपनी मटर जो है अच्छे से उबल रही है तो यह 80% सॉफ्ट हो चुका है अब हम बाकी के 20% आलू के साथ पताएंगे यह बहुत ही बेकरी इसे सब भी पसंद करते हैं अब हम यहां पर डालेंगे वायल घिया हुआ आलु को हमने वौल करके पिल कर लिया है, तो इसे हम हाग से ही तोड़ के डालेंगे, जैसे कि हम समोशा में तोडते हैं, एक दम मुटे-मुटे, छोटे-छोटे पीसिस करके, तो हम इसमें चार आलु डालेंगे, जैस्ता कि हमने बताया आप लोगं के लिए यह सर्टी हम चा को हमें सेटगा कर आदेंगे एक तर में करेंगे तर डालेंगे एक चमस गर्म शाला। तोरी हम डालेंगे इसमें कश्टूरी मेथी का आरोमा मतर में बहुत सी बढ़ियां आता है आपके पास है तो डालिएगा जरूर नहीं तो कोई बात नहीं अब हम इसमें डालेंगे एक ब्लाश पानी पानी को हम अच्छे से मिक्स करनेंगे सब्जी से बहुत ही बढ़ियां फिश्बू आ रही है इसकी ठीकनेश भी आप देखिए बहुत ही बढ़ियां आया है अब हमें क्या करना है इसे कभर करके दो से तीन मिनट तक और उबाल रेना है जिससे जो मतर है कच्छा होगा और भी पक जाएगा और आलू के पीसे में अच्छे से ग्रेवी जो है वह भी अफजब हो जाएगी तो हम इसे कभर करके पका ले रहे हैं तो चलिए हम आलू मतर की सब्जी को चेक कर लें आप देख हैं मतर अच्छे से पत्चुपा है सब्जी की ठीकनेश ही बहुत बढ़िया है हमें पूरी पड़ा थे रोटी राइस जैसे भी खानी हो एक ठीकनेश सही रहती है सब्जी की तो अब हम इसकी ऊपर डालेंगे पीस कटा हुआ धनिया पत्ता धनिया पत्ता को हम मिक्स कर ले करना है हमें अब हम गैज की फ्लेम को अफ कर लेंगे तो आप देख सकते हैं अपनी आलू मटर की सब्जी बनकर तयार है तो चलिए हम सबजी की प्लेटिंग कर लेते हैं आप देख सकते हैं कितनी बढ़ियां अपनी सबजी की कलर, ठीकनेश तो हमें ऐसी ही आलू मटर की सबजी बनानी थी इसे हम साथ करके आपको दिखा रहे हैं एकदम रेश्टोरेट की जैसे ये आलू मटर की सबजी तयार हुई है आलू मटर की सबजी बनकर तयार है आपने देख लिया इसे बनाना कितना आशान है इसे बड़े बच्चे सभी पसंद करते हैं तो फ्रेंड्स इस रेश्बी को आप भी रूट राई कीजी और नेरे चैनल को लाइक कीजी सब्सक्राइब कीजी शेयर कीजी और कमिट करना मत भूली धन्यवाद